हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर, कैसे हैं बेटा आप सब? I hope you are all is well. तो आपकी वर्कशीट आ गई है बेटा, शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर है बेटा ये आपकी थर्टीन। ये है बेटा कक्षा आठ की मैथ की वर्कशीट आपकी। विद्यार्थी को अपना नाम लिखना है, अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। ये वर्कशीट जो है बेटा 10 नवंबर 2020 की आपकी वर्कशीट है। तो चलिए पढ़ते हैं, देखते हैं वर्कशीट में क्या दिया गया है। एक चर वाले रैखिक समीकरण, महिमा और श्वेता की बातचीत। देखिए ये महिमा और ये श्वेता है, दोनों की आपस में बातचीत हो रही है। क्या कह रहे हैं वे? महिमा ने श्वेता से उसकी उम्र पूछी तो श्वेता ने मेरी और मेरे बड़े भाई की उम्र दो क्रमागत सम संख्याएं हैं। तो उन्होंने कहा, श्वेता ने कहा कि मेरी और मेरे भाई की, बड़े भाई की उम्र क्या है, दो क्रमागत सम संख्याएं हैं। सम क्या होती हैं बेटा? दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, ये क्या होती हैं? सम संख्याएं होती हैं। और एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ये क्या होती हैं बेटा? विषम संख्याएं होती हैं। तो सम संख्याएं हैं उसकी। दोनों की आयु का योग कितना है बेटा? उन्होंने ये भी बता दिया कि मेरी और मेरे भाई की आयु का योग कितना बनता है, तीस वर्ष बनता है, तीस बनता है। अब स्वयं सोच लो कि मेरी उम्र कितनी होगी। यानी कि देखिए क्या होनी चाहिए, वो सम संख्याएं भी होनी चाहिए, दो क्रमागत यानी कि आगे पीछे की, जैसे दो और चार, ऐसे दोनों सम संख्याएं भी होनी चाहिए और कुल योग कितना होना चाहिए बेटा, तीस। तो देखिए कैसे महिमा ने अनुमान लगाया कि दस जमा बीस कितने होते हैं, तीस होते हैं। लेकिन क्या है, दस क्या नहीं है बेटा, दस और बीस क्रमागत सम संख्याएं नहीं है। यानी कि दस के बाद क्या आता है, बारह आता है, तो ये क्रमागत सम संख्याएं नहीं है बेटा। अठारह और बारह भी क्रमागत संख्याएं नहीं है, लेकिन जोड़ तो तीस होता है, परंतु अठारह और बारह भी क्या नहीं है, क्रमागत संख्याएं सम संख्याएं नहीं है। तो अध्यापक के बताए तरीके से घटना, यानी कि अध्यापक ने कैसा तरीका बताया, देखिए माना श्वेता की उम्र कितनी, दो एक्स, तब उसके बड़े भाई की उम्र होगी दो एक्स जमा दो। प्रश्नानुसार दो एक्स जमा दो एक्स जमा दो बराबर किसके हैं, तीस के। दो एक्स और दो एक्स कितने हो गए बेटा, चार एक्स जमा दो बराबर होते हैं तीस के। तो चार बराबर है कितने के, तीस माइनस दो कितने हो गए यहाँ पर, एक्स कितना हो गया बेटा, तीस में से दो गए अट्ठाईस, तो ये कितना हो गया बेटा, एक्स हो गया अट्ठाईस बटे चार, चार सत्ते अट्ठाईस। तो श्वेता की उम्र जो है दो एक्स बराबर है दो गुना सात कितनी हो गई, चौदह, और उसके भाई की कितनी हो गई बेटा, उसके भाई की हो गई सोलह। तो कुल मिला के कितना हो गया, छः और चार दस, एक दो और एक तीन, तीस। तो क्या होगी बेटा उनकी क्या है, चौदह और सोलह।
आगे है उदाहरण के तौर पर दिया गया, प्रवीण के पास गुल्लक में 180 रुपये हैं। उसने दक्ष से कहा कि इस गुल्लक में सिर्फ दो रुपये और पाँच रुपये के सिक्के हैं और दो रुपये के सिक्कों की संख्या पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या का दुगना है। बताओ कि मेरे गुल्लक में दो रुपये और पाँच रुपये के कितने सिक्के हैं। तो देखिए बेटा कैसे करते हैं, माना कि गुल्लक में पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी है, एस है, तब गुल्लक में मेरे दो रुपये के सिक्कों की संख्या होगी दो एस। तो यहाँ पर होता है बेटा पाँच एस जमा दो, यानी कि पाँच एस क्या, ये गुल्लक में जितने सिक्के थे पाँच एस हो गए, पाँच एस जमा दो यानी कि गुल्लक में कितने दो के थे, दो गुना दो एस बराबर कितने हैं एक सौ अस्सी के। तो यहाँ पर देखिए क्योंकि गुल्लक प्रवीण के पास कितने गुल्लक, गुल्लक में कितने रुपए थे एक सौ अस्सी, तो ये कितने के बराबर हो गए बेटा एक सौ अस्सी के। तो नौ एस यानी कि नौ एस बराबर है एक सौ अस्सी, यानी कि दो दूनी चार और पाँच और चार कितने हो गए यहाँ पर देखिए पाँच एस जमा चार बराबर कितने के हो गए, यहाँ पर हो गए एक सौ अस्सी के। तो यहाँ पर बेटा ये पाँच और चार कितने हो गए नौ एस बराबर है एक सौ अस्सी। तो एस बराबर कितना हो गया, एस बराबर हो गया एक सौ, एक सौ अस्सी बटे नौ। तो यहाँ पर कितना हो गया नौ दूनी अठारह, एस बराबर कितने हो गया बेटा बीस, कितने हो गया एस बराबर बीस। तो गुल्लक में पाँच रुपए के सिक्कों की संख्या एस बराबर है बीस और गुल्लक में दो रुपए के सिक्कों की संख्या तो दो एस थी ना वहाँ पर हमने माना था, तो दो एस गुना बीस कितनी हो गई चालीस। तो पाँच रुपए के सिक्कों की संख्या बीस और दो रुपए के सिक्कों की संख्या बेटा चालीस। तो आगे है बेटा देखिए, आओ कुछ अन्य प्रश्न हल करें। प्रश्न नंबर एक है, वीना ने एक वस्तुनिष्ठ परीक्षा दी जिसमें कुल पचास प्रश्न थे। सही जवाब देने पर चार अंक मिले और गलत जवाब देने पर एक अंक काटा गया, यानी कि नेगेटिव मार्किंग जो बोलते हैं ना वो वाली थी। यदि वीना ने सभी प्रश्नों का जवाब दिया और उसके कुल अस्सी अंक आए तो उसने कुल कितने प्रश्नों का जवाब सही दिया और कितनों का गलत दिया। देखिए माना सही जवाबों की संख्या कितनी जे, गलत जवाबों की संख्या कितनी हुई, कुल प्रश्न कितने थे बेटा पचास, तो यहाँ पर कितनी होगी पचास माइनस जे। आगे है देखिए सही जवाब देने पर अंक मिले कितने, सही जवाब देने पर कितने अंक मिले बेटा चार। आगे हम कैसे करेंगे बेटा, देखिए यहाँ पर एक तो यहाँ पर प्लस का साइन था, प्लस का नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा माइनस का, तो हम लिखेंगे फोर जे, यानी कि हमने माना था सही जवाबों की संख्या माइनस वन और पचास माइनस जे बराबर है कितने के अस्सी के, तो यहाँ पर फोर जे माइनस पचास, यहाँ पर ये जो है जो अंक अंक है वो एक साइड ले आएँगे और जो है जे को हम एक साइड लेके जाएँगे तो चार जे माइनस जो है पचास जमा जे बराबर है कितने के? अस्सी के। तो पाँच जे माइनस पचास बराबर है अस्सी, क्योंकि चार और एक पाँच पाँच जे हो गए। तो पाँच जे बराबर है अस्सी जमा पचास, इधर जाके ये क्या हो जाएगा बेटा? ये प्लस का हो जाएगा। तो पाँच जे बराबर है एक सौ तीस के तो जे बराबर है एक सौ तीस बटे पाँच तो ये कितने हो गए बेटा? जे, ये जो है सही जवाबों की संख्या कितनी हो गई? छब्बीस। सही जवाबों की संख्या कितनी हो गई बेटा? छब्बीस। तो यहाँ पर जो है हमें क्या जानना है? हमें जानना है कि जो है गलत कितनों का गलत दिया, यानी कि सही जवाबों का तो पता चल गया कि, कि कितने प्रश्नों का जवाब दिया उन्होंने सही, छब्बीस प्रश्नों का, और गलत कितनों का दिया उन्होंने, गलत का दिया। देखिए यहाँ पर हम करेंगे गलत जवाबों की संख्या कितनी हो गई, पचास माइनस जे, ये हो गई बेटा पचास माइनस यानी कि जे क्या आया छब्बीस, तो गलत जवाब कितने हो गए चौबीस। तो सही जवाबों के अंक चार जे यानी कि जो है छब्बीस गुना चार कितने हो गए एक सौ चार, और गलत जवाब कितने हो गए, कितने थे बेटा चौबीस, चौबीस गुना एक कितने हो गए बेटा चौबीस। तो यहाँ पर टोटल कितने मार्क्स आए एक सौ चार माइनस चौबीस कितने हो गए ये हमारे अस्सी। ये हमने जो है लास्ट में इसका आंकलन भी कर लिया। आगे है बेटा देखिए प्रश्न नंबर दो है हमारा कि सात से विभाजित होने वाली दो क्रमागत संख्याओं का योग तीन सौ तैंतालीस है। दो क्रमागत संख्याएँ बताइए कि कौन सी जो दो क्रमागत संख्याएँ जिनका जो है योग है वो तीन सौ तैंतालीस है। कि माना कि पहली संख्या क्या है एक्स, दूसरी संख्या क्या है एक्स जमा सेवन, तो हम क्या करेंगे एक्स, ये एक्स जमा एक्स जमा सेवन बराबर है कितने के तीन सौ तैंतालीस के योग के। तो यहाँ पर एक्स कितना, यहाँ पर हो गए बेटा एक्स और एक्स, दो एक्स जमा सेवन बराबर है तीन सौ तैंतालीस, तो दो एक्स बराबर है तीन सौ, यहाँ इधर जाके ये माइनस का हो जाएगा तीन सौ तैंतालीस माइनस सेवन, तो दो एक्स बराबर है कितने हो गए तीन सौ छत्तीस, तो एक्स बराबर बेटा तीन सौ छत्तीस बटे दो कितना आ गया बेटा एक सौ अड़सठ। तो पहली संख्या क्या हुई एक्स एक सौ अड़सठ, और दूसरी क्या हुई एक्स जमा सेवन था ना, तो एक सौ अड़सठ जमा सेवन कितनी होगी बेटा एक सौ पिचहत्तर। अब हम इसका जांच करते हैं, एक्स जमा एक्स जमा सेवन कितनी थी बेटा तीन सौ तैंतालीस, तो एक्स कितनी थी एक सौ अड़सठ, देखिए ये रही, जमा एक्स कितनी थी एक सौ अड़सठ जमा सेवन कितने, देखिए एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ जमा सात कितने हो गए बेटा तीन सौ तैंतालीस, और ये भी कितने के बराबर है तीन सौ तैंतालीस के, यानी कि हमारा आंसर जो है ठीक है। यहाँ पर होती है बेटा हमारी वर्कशीट कंप्लीट। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like share and subscribe करना ना भूलें। Thank you, thanks for watching.